हेलो फ्रेंड्स, मैं अशोक स्वागत करता हूं MAGICAL CHEMISTRY में आपका फिर से। फ्रेंड्स, आज के लेक्चर में मैं आप लोगों के साथ डिस्कस करने वाला हूं SURFACE CHEMISTRY का फाइनल लेक्चर। और आ, मैंने तीन लेक्चर SURFACE CHEMISTRY के पहले ही आप लोगों के सामने रख दिए हैं। और आज का जो SURFACE CHEMISTRY का लेक्चर लेके आया हूँ फ्रेंड्स, वो बहुत ही इंपॉर्टेंट है आपके बोर्ड के लिए भी, आपके NEET के लिए भी और आपके IIT के लिए भी, क्योंकि कॉम्पिटिटिव एग्जाम में चाहे बोर्ड में इस चैप्टर से जो क्वेश्चन मैक्सिमम टाइम बनते हैं वो colloidal state से बनने की संभावना सबसे ज़्यादा होती है। और काफ़ी इजी ढंग से मैंने इसको तैयार किया फ्रेंड्स, अपने नोट्स के थ्रू समझाया है और आपको पूरी तरीके से समझ में आएगा, ये पूरी उम्मीद है मुझे। और फ्रेंड्स, रिक्वेस्ट है मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब करिए, शेयर करिए ज़्यादा से ज़्यादा, ताकि मैं और अच्छे लेक्चर आपके सामने रखता रहूँ और आपके लिए काफ़ी ईजी होता रहे पढ़ाई। ठीक है फ्रेंड्स, तो शुरू करता हूँ मैं यहाँ पे। शुरुआत करते हैं फ्रेंड्स। सबसे पहले जैसा कि मैंने इस लेक्चर में डिस्कस कर लिया था शुरू में ही कि colloidal state हमको पढ़ना है, तो सबसे पहला सवाल आता है कि what is the colloidal state. Colloidal state क्या है फ्रेंड्स? colloidal state को हम colloidal solution भी कहते हैं, तो आपको कंफ्यूज नहीं होना है कि colloidal state चाहे colloidal solution अलग अलग है। हाँ, थोड़ा बहुत डिफरेंस लोग जरूर बताते हैं, बट हमको अपने काम के लिए इसको एक मान के चल लेना है। और ज्यादातर इसको colloidal state ही कहा जाता है, क्योंकि लाइक सॉलिड, लिक्विड और गैस, सॉलिड, लिक्विड और गैस जैसे ये तीनों स्टेट ऑफ मैटर है, इसको भी एक स्टेट ही माना जाता है, क्योंकि किसी भी सब्सटेंस को सुटेबल तरीके से हम colloidal solution में बदल सकते हैं, colloidal state में लेके आ सकते हैं। लाइक सॉलिड, लिक्विड और गैस, ये तीनों स्टेट एक दूसरे में इंटरकन्वर्टेबल है, मतलब कि इन तीनों को किसी दूसरे तरीके से टेम्परेचर प्रेशर का वेरिएशन करके एक दूसरे में क्या कर सकते हैं, कन्वर्ट कर सकते हैं। वैसे ही किसी भी सब्सटेंस को हम कोलाइडल फॉर्म में लेके आ सकते हैं सही तरीके लगाकर, इसलिए इसको colloidal state भी कहते हैं। अब फ्रेंड्स, colloidal state को एक्सप्लेन करने के लिए मैं थोड़ा बेसिक की तरफ जाऊंगा। एक्चुअली जो मिक्सचर होता है, जिसको हम इम्प्योर सब्सटेंस भी कहते हैं, वो मिक्सचर हमेशा दो या दो से अधिक कंपोनेंट से मिलकर बनता है। उस मिक्सचर को हम इनिशियली करते क्या है, टू पार्ट में डिवाइड करते हैं। एक है हेट्रोजीनियस मिक्सचर और एक है होमोजीनियस मिक्सचर। जो होमोजीनियस मिक्सचर होता है वो ऐसा मिक्सचर होता है जहां पे हम उस मिक्सचर में वो सब्सटेंस कौन-कौन से कंपोनेंट से मिलके बना हुआ है, मीन्स उस मिक्सचर के कंपोनेंट कौन-कौन से हैं, हम नेकेड आई से चाहे माइक्रोस्कोप के हेल्प से देख के पहचान नहीं सकते हैं। सो ऐसा मिक्सचर जहां पे हम मिक्सचर के कंपोनेंट्स को नेकेड आईज चाहे माइक्रोस्कोप के हेल्प से देखकर हम पहचान नहीं कर सकते हैं, आइडेंटिफाई नहीं कर सकते हैं कि क्या-क्या मिलके बना है, ऐसे मिक्सचर को नाम देते हैं होमोजीनियस मिक्सचर। और इस होमोजीनियस मिक्सचर की कैटेगरी में जो आता है वो कौन सा आ जाता है, ट्रू सॉल्यूशन आ जाता है। फॉर एग्जाम्पल आप ले सकते हैं, अ, शुगर प्लस वाटर।
अल्कोहल प्लस वाटर। ये सब ऐसे एग्जाम्पल हैं जिसको आप मिलाने के बाद आप नहीं पहचान सकते हैं कि कहाँ शुगर है और वाटर तो दिखेगा ही दिखेगा, यानी कि सेकंड कंपोनेंट आपको आइडेंटिफाई नहीं होगा। अब दूसरा वैरायटी आता है मिक्सचर का, वो होता है हिट्रोजीनियस मिक्सचर। अब हिट्रोजीनियस मिक्सचर ऐसा होता है, हिट्रो का मतलब होता है फ्रेंड्स डिफरेंस, यानी कि यहाँ पे हम जो उस मिक्सचर के कंपोनेंट होते हैं उनको समटाइम नेकेड आई से और पावरफुल माइक्रोस्कोप के हेल्प से देख के पहचान सकते हैं कि वो किन किन कंपोनेंट से मिलके बना हुआ है। अब जो हिट्रोजीनियस मिक्सचर है इसमें टू वैरायटीज आ जाती है, एक आ जाता है colloidal solution और एक आ जाता है सस्पेंशन। सो मिक्सचर को यहाँ पे हमने देखा कि होमो और हिट्रो में फर्दर डिवाइड करके तीन कैटेगरी यहाँ पे लेके आए के सामने। एक है हमारा ट्रू सॉल्यूशन, जिसमें पार्टिकल की साइज क्या रहती है, काफी छोटी रहती है, जिसको हम ना तो अपने नेकेड आई से देख सकते हैं ना ही माइक्रोस्कोप की हेल्प से देख सकते हैं। अब उससे थोड़े बड़े पार्टिकल की कैटेगरी आती है और जो बनाते हैं क्या बनाते हैं, colloidal solution. अगर पार्टिकल की साइज उससे बड़ी हो जाती है तो किस कैटेगरी में आ जाता है, सस्पेंशन। सो आप ये देख सकते हैं कि colloidal state चाहे colloidal solution एक इंटरमीडिएट स्टेट है किसके, ट्रू सॉल्यूशन और सस्पेंशन के बीच में। यानी कि colloidal solution के जो पार्टिकल की साइज होगी वो ट्रू सॉल्यूशन से क्या होगी, बड़ी होगी, और सस्पेंशन के पार्टिकल से क्या होगी, छोटी होगी। So it is an intermediate state, intermediate mixture between किसके, true solution and suspension. So यहाँ पे आप देख सकते हैं फ्रेंड्स डेफिनेशन में, a system is said to be in a colloidal state if its particle size ranges from 10 to the power minus 7 centimeter to 10 to the power minus 5 centimeter, और एंगस्ट्रॉम में कितना हो जाएगा, 10 angstrom to 10 to the power 3 angstrom. अगर क्या हो जाता है कि इस कैटेगरी, इस रेंज में पार्टिकल की साइज रहती है तो डेफिनेटली वो कौन से पार्टिकल है हमारे पास, colloidal solution के पार्टिकल हैं। So it is a heterogeneous mixture, जैसा मैंने अभी बताया था कि होमोजीनियस में क्या आ जाता है, ट्रू सॉल्यूशन आ जाते हैं, और हेट्रोजीनियस में टू वेराइटीज आ जाती हैं, एक हो जाता है colloidal solution, एक होता है सस्पेंशन। तो यहाँ पे हमको सस्पेंशन नहीं पढ़ना है, सस्पेंशन में पार्टिकल की साइज बहुत बड़ी हो जाती है, which appears to be homogeneous. एक और बात है फ्रेंड्स, यहाँ पे ये जो colloidal solution होता है एक्चुअली होता कैसा है, हेट्रोजीनियस, बट लगता कैसा है, होमोजीनियस, यानी बाहर से देख के आप नहीं पहचान सकते हैं कि किन किन कंपोनेंट से मिलके बना है। फॉर एग्जाम्पल ब्लड बात करते हैं, ब्लड इज द एग्जाम्पल, जो ह्यूमन ब्लड है हमारा, blood is the example of colloidal solution. अगर आप ब्लड अपने हाथ पे लें, चाहे किसी भी टेस्ट ट्यूब में लें या कहीं पे भी लें, आप बाहर से देख के आप नहीं पहचान सकते हैं कि ये किन किन कंपोनेंट से बना हुआ है, बट जैसे आप माइक्रोस्कोप के पास लेके जाते हैं उसको, अंडर माइक्रोस्कोप उसको आप देखते हैं तो आपको आरबीसीज, डब्ल्यूबीसीज ये सब और प्लाज्मा अपीयर होना शुरू हो जाते हैं। यानी colloidal solution is actually a heterogeneous mixture but appears to be homogeneous. It is an intermediate state between true solution and suspension.
अब फ्रेंड्स जैसा कि मिक्सचर है तो मिक्सचर एक से ज्यादा कंपोनेंट, कम से कम दो कंपोनेंट के मिलने से ही बनेगा। तो अगर ट्रू सॉल्यूशन हमने पहले सुना होगा या फिर आप जानते हैं कि ट्रू सॉल्यूशन दो कंपोनेंट से मिलकर बनता है, एक है सॉल्यूट, एक होता है सॉल्वेंट। सॉल्यूट वो होता है जो घुल जाता है और सॉल्वेंट वो होता है जो क्या होता है, घोल लेता है। बिल्कुल उसी तरीके से colloidal state में भी दो कंपोनेंट होते हैं, बट यहाँ पे सॉल्यूट सॉल्वेंट नाम न दे के क्या नाम देते हैं, एक को नाम देते हैं डिस्पर्स्ड फेज और एक होता है डिस्पर्जन मीडियम। अब जो डिस्पर्स फेज होता है फ्रेंड्स वो कैसा काम करता है, सॉल्यूट की तरह, और डिस्पर्जन मीडियम कैसा काम करता है, सॉल्वेंट की तरह। यानी डिस्पर्स फेज क्या होता है, it is the phase और द सबस्टेंस, जो फेज है जो सबस्टेंस डिस्ट्रीब्यूट हो जाती है, स्प्रेड आउट हो जाती है, फैल जाती है, उसको क्या कहते हैं हम, डिस्पर्स फेज कहते हैं। और जिस माध्यम में, जिस मीडियम में डिस्पर्स फेज के पार्टिकल डिस्ट्रीब्यूटेड रहते हैं उस मीडियम को क्या नाम देते हैं, डिस्पर्जन मीडियम नाम देते हैं। So disperse phase acts like the solute and dispersion medium act like the solvent. इसको मैं बहुत बेसिक एग्जांपल लेके समझाता हूं फ्रेंड्स, हालांकि ये कोलाइडल सिस्टम नहीं है जिसका एग्जांपल लेने वाला हूं, बट आप इसको इमेजिन कर सकते हैं कुछ ऐसा ही होता होगा। जैसे आप लाई देखे हैं, लाई दाना जो खाते हैं आप, उस लाई को अगर वाटर में हम छिड़क दें, फेंक देते हैं, छींट देते हैं, तो लाई के दाने क्या हो जाएंगे, अलग अलग जगह पे क्या हो जाएंगे, बिखर जाएंगे। बिल्कुल वैसा ही कुछ होता है कि हमारा डिस्पर्स फेज, और जो पानी जिसके अंदर आपने उसको फेंका है वो पानी क्या हो जाएगा, डिस्पर्जन मीडियम हो जाता है। सो यहाँ पे ध्यान दीजिए फ्रेंड्स, बिल्कुल अब बेसिक एग्जाम्पल की तरफ चलते हैं। जो हमारा मिल्क होता है, milk is the best example of colloidal solution, जिसमें क्या होता है, व्हाइट फैट की जो ड्रॉप्स रहती हैं वो व्हाइट फैट ड्रॉपलेट क्या होता है, वाटर के सी में क्या होती है, तैरती रहती है। सो व्हाइट फैट के ड्रॉप यहाँ पे क्या हो जाएंगे, डिस्पर्स फेज, और जो वाटर क्या हो जाएगा, डिस्पर्जन मीडियम। यानी यहाँ पे भी ट्रू सॉल्यूशन की तरह दो कंपोनेंट होते हैं, एक को नाम देते हैं यहाँ पे डिस्पर्स फेज और दूसरा नाम होता है dispersion medium. The phase which get disperse और डिस्ट्रीब्यूटेड यानी कि spread in a medium is called disperse phase, act like the solute. The medium in which the dispersed phase distributed is called dispersion medium and it acts like the solvent. अब आता है friends example, in milk the fat droplets are dispersed phase and water acts as dispersion medium. यानी कि colloidal solution भी क्या होता है, ट्रू सॉल्यूशन की तरह दो कंपोनेंट रखता है। कौन कौन से, एक होता है डिस्पर्स फेज, एक होता है डिस्पर्जन मीडियम। अब फ्रेंड्स अगला जो पॉइंट आपके सामने लेके आया हूं, ये जो डिस्पर्स फेज डिस्पर्जन मीडियम है हो सकता है कि इनके बीच में काफी स्ट्रॉन्ग अट्रैक्शन हो, या हो सकता है कि ये दोनों एक दूसरे को बहुत कम अट्रैक्ट करते हो। अगर स्ट्रॉन्ग अट्रैक्शन होगा तो बहुत पास पास आ जाएंगे, अच्छे से मिल जाएंगे, घुल जाएंगे। अगर वीक अट्रैक्शन होगा तो बहुत पास पास नहीं आ पाएंगे, पार्टिकल दूर दूर रहेंगे। हाँ, एक स्मॉल अट्रैक्शन जरूर इसमें लगेगा, एक सिस्टम बनेगा, बट अगर वहां पे फोर्स ऑफ अट्रैक्शन कम रहेगा तो पार्टिकल की साइज ओवरऑल क्या हो जाएगी, काफी बड़ी हो जाएगी, और अट्रैक्शन ज्यादा रहेगा तो पार्टिकल की साइज घट के क्या होगी, काफी छोटी हो जाएगी। So depending on the attraction between disperse phase and dispersion medium, colloidal solution को फर्दर डिवाइड किया गया है किसमें, lyophobic colloids and lyophillic colloids. यहाँ पे जो लायो है वर्ड, ये आया डिस्पर्जन मीडियम। डिस्पर्जन मीडियम के लिए क्या है फ्रेंड्स, लायोफोबिक मीन्स क्या होता है, फोबिया। फोबिया मीन्स क्या होता है, डरना, यानी लायोफोबिक कोलाइड्स ऐसे colloidal solution जिसमें डिस्पर्स फेज डिस्पर्जन मीडियम के साथ बहुत स्ट्रांगली अट्रैक्ट नहीं रहता है, बहुत ज्यादा एफिनिटी या अट्रैक्शन नहीं शो करता है, दूर दूर रहता है, उसको क्या कहता है, लायोफोबिक कोलाइड नाम देते हैं। यानी कि अगर दूर दूर रहेंगे तो ओवरऑल जो पार्टिकल की साइज बनेगी वो भी क्या हो जाएगी, बड़ी हो जाएगी, और इतनी बड़ी हो जाती है कि नियर अबाउट कैसा दिखने लगता है हमको, सस्पेंशन जैसा दिखने लगता है। सो ये लायोफोबिक कोलाइड को नाम देते हैं, सस्पेंसॉइड भी नाम देते हैं। So friends, colloidal solution in which the disperse phase has very little affinity, affinity का मतलब होता है attraction for the dispersion medium, is called lyophobic colloid. ऐसा colloidal solution जिसमें डिस्पर्स फेज डिस्पर्जन मीडियम के लिए बहुत स्ट्रॉन्ग एफिनिटी, बहुत स्ट्रॉन्ग चाहत नहीं शो करता है, बहुत little affinity little attraction show करता है, यानी कि दूर दूर रहते हैं, उसको क्या कहते हैं, लायोफोबिक कोलाइड कहते हैं। फोबिया मीन्स क्या होता है, डरना यहाँ पे। अब फ्रेंड्स यहाँ पे इसको हम नाम देते हैं सस्पेंसॉइड भी। इस थर्ड पॉइंट पे आएगा, they are also called as suspensoid, क्योंकि सस्पेंशन में पार्टिकल की साइज बड़ी होती है। तो यहाँ पे अगर अट्रैक्शन ज्यादा नहीं रहेगा तो डिस्पर्स फेज और डिस्पर्जन मीडियम के पार्टिकल क्या रहेंगे, दूर दूर रहेंगे, तो ओवरऑल साइज क्या होती है कि बढ़ जाएगी। अब उनके बीच में अट्रैक्शन फ्रेंड कम है, अगर मान लीजिए उस कोलाइडल सिस्टम को अगर आप इवोपरेट करा रहे हैं, हीट करा रहे हैं, तो इसमें डिस्पर्स फेज चाहे डिस्पर्जन मीडियम कोई एक क्या हो जाएगा, बॉन्ड तोड़ के पहले क्या हो जाएगा, इवोपरेट हो जाएगा, और दूसरा क्या हो जाएगा, उसी में पड़ा रह जाएगा। अब उसके बाद फ्रेंड्स आप सोचेंगे कि उस इवोपरेट हुए सब्सटेंस को कंडेंस करके फिर से हम क्या कर लें, colloidal solution में कन्वर्ट कर लेंगे, तो ऐसा पॉसिबल नहीं होगा, यानी कि वो फिर से दोबारा बनने वाला नहीं है, यानी कि रिवर्स नहीं होने वाला। इसको क्या कहते हैं, इरिवर्सिबल ही कहते हैं। ध्यान दीजिए फ्रेंड्स, अगर क्या करते हैं, लायोफोबिक कोलाइड को किसी सिस्टम में, किसी पॉट में रख के अगर आप हीट करते हैं तो जो इवोपरेशन होगा, सो इसमें या तो डिस्पर्स फेज चाहे डिस्पर्जन मीडियम के पार्टिकल पहले इवोपरेट हो जाएंगे, क्योंकि अट्रैक्शन यहाँ पे काफी वीक है। तो जो इवोपरेट हुआ सब्सटेंस है उसको सोचेंगे कि कंडेंस करके फिर से रिवर्स करके कोलाइडल बना लेंगे, तो ऐसा पॉसिबल नहीं है। So the lyophobic colloids are also called as Irreversible colloids. They are not well solvated, अच्छी तरीके से घुले नहीं रहते हैं and called as irreversible colloids. Lyophobic colloids are less stable. Less stable क्यों है फ्रेंड्स? क्योंकि यहाँ पे डिस्पर्स फेज और डिस्पर्जन मीडियम के बीच बहुत स्ट्रॉन्ग बॉन्डिंग, बहुत स्ट्रॉन्ग अट्रैक्शन नहीं है। अब आता है lyophillic colloids. Lyophillic colloid क्या होता है फ्रेंड्स? यहाँ पे लायो यहाँ पे किसके लिए आया? डिस्पर्जन मीडियम के। फिलिक का मतलब होता है loving, to attract. So lyophilic यानी डिस्पर्जन मीडियम लविंग कोलाइड। अगर डिस्पर्जन मीडियम लविंग है इसका मतलब डिस्पर्स फेज के पार्टिकल डिस्पर्जन मीडियम से काफी स्ट्रांगली अट्रैक्ट रहते हैं, यानी कि स्ट्रांगली अफिनिटी शो करते हैं। सो यहाँ पे पार्टिकल डिस्पर्ज और डिस्पर्जन मीडियम के, डिस्पर्स फेज और डिस्पर्जन मीडियम के काफी पास पास आ जाएंगे तो साइज क्या हो जाएगी? काफी छोटी हो जाएगी। अगर साइज काफी छोटी हो जाएगी फ्रेंड्स यहाँ पे तो उसमें colloidal solution की एक कैटेगरी आएगी आगे पढ़ेंगे, जिसको कहते हैं emulsion, और emulsion से बना है इमल्सवाइड, यानी कि लायोफोलिक, lyophillic colloid को दूसरा नाम क्या देते हैं? इमल्सवाइड। और लायोफोबिक को क्या नाम देते थे? सस्पेंसवाइड नाम देते थे। In this the disperse phase has more affinity for the dispersion medium, also called as emulsified. अब इसमें क्या होता है फ्रेंड्स, यहाँ पे काफी अच्छी तरीके से घुल गए रहते हैं। जैसा मैंने बताया कि स्ट्रांगली अट्रैक्ट, अट्रैक्ट होते हैं डिस्पर्स फेज और डिस्पर्जन मीडियम के पार्टिकल। सो अगर मान लीजिए उस सिस्टम को अगर आप इवोपरेट कराते हो तो इवोपरेट कराते हो तो बॉन्ड स्ट्रांग है तो दोनों डिस्पर्स फेज और डिस्पर्जन मीडियम दोनों एक साथ इवोपरेट हो जाएंगे। अगर उस वेपर को चाहेंगे कि फिर से कंडेंस करके आप कोलाइडल में कन्वर्ट कर देंगे तो डेफिनेटली हो जाएगा, यानी कि lyophilic colloids are also called as reversible colloid नाम देते हैं। They are well solvated, अच्छी तरीके से घुल गए रहते हैं, so they are more stable. वो क्या होते हैं? मोर स्टेबल होते हैं। अब यहाँ पे आ गया फ्रेंड्स, खत्म हुआ हमारा लायोफोबिक और lyophillic colloid. अब नेक्स्ट आते हैं फ्रेंड्स, यहाँ पे जैसा मैंने बताया कि किसी भी सब्सटेंस को सुटेबल तरीका लगा के आप किस में कन्वर्ट कर सकते हैं, आप colloidal solution में कन्वर्ट कर सकते हैं। So what are the different method, कौन कौन से तरीके हैं जिससे आप क्या बना सकते हैं, colloidal solution बना सकते हैं। सो, आगे जो नेक्स्ट टॉपिक आपके सामने लेके आया हूं वो है preparation of colloidal solution. एक चीज आपको बता दूं फ्रेंड्स, ये सारी की सारी डेफिनेशंस आपके board के एग्जाम में पूछी गई हैं, तो आप इसको केयरफुली पढ़ लीजिएगा और कंपटीशन में भी पूछे गए हैं क्वेश्चन। इस तरीके से मैंने अपने नोट्स को तैयार किया है। So preparation of colloidal solution. अब फ्रेंड्स हमारे पास दो तरीके हैं। अगर कोई बड़ा सा पार्टिकल मिल गया तो उसको छोटे छोटे पार्टिकल में तोड़ के किस साइज में लेके आना पड़ेगा, colloidal solution में। यानी छोटे छोटे पार्टिकल में तोड़ने की प्रोसेस को क्या कहते हैं, डिस्पर्जन कहते हैं। यानी कि preparation of colloidal solution का पहला तरीका हो गया बाय डिस्पर्जन मेथड। इसमें किसी बड़े साइज के पार्टिकल को तोड़ तोड़ के कोलाइडल साइज के पार्टिकल में हम लेके आते हैं बाय डिफरेंट मींस, डिफरेंट तरीके से। अब अगला हो सकता है कि मान लीजिए पार्टिकल की साइज काफी छोटी है, तो वहां पे हम कुछ ऐसा लेके आएंगे सब्सटेंस, कुछ ऐसे पार्टिकल लेके आएंगे जो उन सबको एग्रीगेट कर सकें, कनेक्ट कर सकें, यानी कि कंडेंस करके एक कोलाइडल पार्टिकल के साइज में लेके चले आए। So any substance can be change into the colloidal state, so it is called colloidal state rather than the colloidal solution. मैंने पहले ही बता दिया था कि लगभग किसी भी सब्सटेंस को आप सही तरीका लगा के colloidal state में चेंज कर सकते हैं, इसलिए इसको colloidal state कहा जाता है, like solid, liquid and gas. इसको colloidal solution उतना नहीं कहा जाता है, हालांकि दोनों का मतलब क्या है, बिल्कुल एक है। सो द डिफरेंट मेथड में आ जाता है डिस्पर्जन मेथड, एक होता है कंडेंसेशन मेथड। डिस्पर्जन मेथड में क्या होता है फ्रेंड्स, एक बड़े से पार्टिकल को उसके डिफरेंट तरीके से कोलाइडल पार्टिकल में आप तोड़ देते हैं। और कंडेंसेशन मेथड में क्या होता है, स्मॉलर पार्टिकल को डिफरेंट तरीका लगा के आप कोलाइडल पार्टिकल में एग्रीगेट कर लेते हैं। अब जो कंडेंसेशन मेथड है ये उतना इंपॉर्टेंट नहीं है आपके लिए, डिस्पर्जन के सवाल कई बार पूछे गए हैं। इसमें सबसे पहला तरीका था मैकेनिकल डिस्पर्जन। मैकेनिकल का मतलब होता है कि आप पत्थर, चाहे ईंट, चाहे हथौड़े या किसी भी मशीन का यूज करके उसको आप तोड़ देते हैं, that is called mechanical dispersion. इसमें करते क्या है फ्रेंड्स, पहले जो सब्सटेंस को आपको कन्वर्ट करना होता है उसको फाइनली डिवाइड कर लेते हैं, यानी कि स्मॉल स्मॉल पार्टिकल में जितना पॉसिबल है आपसे उतना आप चेंज कर लेते हैं। उसके बाद आपके पास दो मेटल की डिस्क होती हैं जिसको हम कोलाइड मिल कहते हैं। क्या नाम देते हैं, कोलाइड मिल। अब दो मेटल की डिस्क होती है एंटी क्लॉकवाइज 7000 आरपीएम यानी 7000 रेवोल्यूशन पर मीटर, मिनट से क्या होती है, रिवॉल्व करती हैं। उसमें क्या कर लेते हैं हम, उस फाइनली डिवाइडेड पाउडर को इंट्रोड्यूस करा लेते हैं और उन दोनों डिस्क के बीच के जो गैपिंग रहती है वो उतनी ही रहती है जितना कोलाइडल पार्टिकल की साइज होनी चाहिए। तो इस तरीके से हम पहला तरीका क्या लगा सकते हैं, मैकेनिकल डिस्पर्जन से हम क्या कर सकते हैं, colloidal solution बना सकते हैं। Finally divided solid introduce into the colloid mill in which two metal disc revolves anti-clockwise with 7000 RPM। अब मैकेनिकल डिस्पर्जन के बाद डिस्पर्जन में जो दूसरा आता है फ्रेंड वो है इलेक्ट्रो डिस्पर्जन। इसको हम BREDIGS ARC method भी कहते हैं। बहुत इंपॉर्टेंट है, पूछा गया है कि what is the BREDIGS arc method. पहली बात फ्रेंड्स की इसको इलेक्ट्रो डिस्पर्जन भी कहते हैं। नाम बता रहा है कि इलेक्ट्रो का मतलब जरूर कहीं ना कहीं इसमें इलेक्ट्रिसिटी का यूज किया गया है, बिल्कुल किया गया फ्रेंड्स। अगर हम क्या कर लेते हैं, मान लीजिए एक बड़ा सा कंटेनर आपने ले लिया, यहाँ पे मेरे एरो जहाँ पे मैं पॉइंट कर रहा हूँ उसको देखिएगा। पहले मैंने एक बड़ा सा कंटेनर ले लिया है, उसमें क्या रखा है, आइस रखा है। आइस इसलिए रखा है क्योंकि ओवरऑल सिस्टम हीट होगा तो कूलिंग प्रोवाइड करेगा। उसके बाद मैंने एक छोटा कंटेनर ले लिया है और इस कंटेनर में मैंने क्या रखा है, क्या रखा है, वाटर प्लस के ओ एच रखा हुआ है। क्या रखा है, वाटर प्लस के ओ एच। यहाँ पे के ओ एच जो है फ्रेंड्स ये क्या हो जाता है, ये colloidal solution को एक स्टेबलाइजर की तरह यूज किया जाता है। समटाइम colloidal solution अनस्टेबल बनता है तो उसमें थर्ड सब्सटेंस मिलाते हैं, इसको क्या कहते हैं, स्टेबलाइजिंग एजेंट नाम देते हैं। यहाँ पे के ओ एच क्या करते हैं कि स्टेबलाइजिंग एजेंट की तरह काम करते हैं, यानी कि जो colloidal solution बनेगा उसको स्टेबल करेगा। अब ये जो मेथड है किस टाइप के सब्सटेंस को colloidal solution में कन्वर्ट करने के लिए जरूरी होता है, यूज किया जाता है। अगर हम किसी मेटल लाइक किसके gold, silver, platinum, copper etcetera, अगर किसी मेटल को colloidal solution में चेंज करना चाहते हैं तो हम उसमें करते क्या है फ्रेंड्स, किसको लेके आते हैं, इलेक्ट्रो डिस्पर्जन। इसमें एक कंटेनर में मेटल की दो रॉड होती हैं जिसको हम बैटरी के दो टर्मिनल से कनेक्ट कर देते हैं, जिसे पॉजिटिव चार्ज होता है उसको नाम देते हैं क्या चीज, एनोड, जिसमें नेगेटिव चार्ज होता है कैथोड। इन दोनों रॉड को जैसे ही हम आपस में लेके आते हैं थोड़ा सा टकराने के लिए तो स्पार्किंग होती है, इसको क्या कहते हैं, इलेक्ट्रिक आर्क कहते हैं। और इस स्पार्किंग की वजह से क्या होता है, हीट जनरेट होती है, वाइब्रेशन जनरेट होता है, जिसकी वजह से इसमें प्रेजेंट मेटल क्या होते हैं, स्मॉल पार्टिकल में टूट जाते हैं और कितने रेंज तक आ जाते हैं, कोलाइडल साइज में आ जाते हैं। So this method is called BREDIGS ARC method. ध्यान दीजिए friends, it is suitable for preparation of colloidal solution of metals like gold, silver, platinum etcetera. An arc is struck between metal electrode in water. अब मेटल इलेक्ट्रोड के बीच में क्या होता है, एक आर्क जनरेट होता है friends, containing stabilising agent like KOH। और इसमें क्या होता है, इस कंटेनर में मेटल के साथ साथ वाटर और स्टेबलाइजिंग एजेंट लाइक KOH रहता है, जो कि अगर हमारा colloidal solution बन गया तो उसको हम स्टेबल बनाए रखते हैं, फिर से वो टूट टूट के अलग ना हो जाए। It contains both dispersion and condensation. ध्यान रखिएगा फ्रेंड्स, ये इलेक्ट्रो डिस्पर्जन या BREDIGS ARC method एक ऐसा मेथड है जिसमें पहले क्या होता है, डिस्पर्जन होता है, यानी पार्टिकल अगर बहुत छोटे छोटे हो जाते हैं तो कम से कम फिर से एग्रीगेट होकर किस साइज में आ जाते हैं, कोलाइडल साइज में आ जाते हैं, यानी कि it contains both the dispersion and condensation method. यहाँ पे दो तरीका मैंने क्लियर किया। थर्ड वे आता है फॉर द प्रिपरेशन फ्रेंड्स, वो है अल्ट्रासोनिक डिस्पर्जन। काफी इजी है, आप जानते हैं फ्रेंड्स, आप अल्ट्रासोनिक वेव काफी हाई फ्रिक्वेंसी रखती हैं। अगर कहीं पे किसी सिस्टम में आप अल्ट्रासोनिक वेव पास करा देते हैं तो वहां पे जो बड़े पार्टिकल रहते हैं वो किसमें चेंज हो जाते हैं, स्मॉलर कोलाइडल साइज के पार्टिकल में चेंज हो जाते हैं। यानी कि it is way to prepare the colloidal solution by passing और जनरेटिंग द अल्ट्रासोनिक वेव्स। और ये किसके लिए सुटेबल होता है, colloidal solution of oil, mercury, sulphur etcetera. Particle broken down into the colloidal size by passing ultrasonic wave. अब जो फोर्थ पॉइंट है फ्रेंड्स, PEPTIZATION, ये बहुत ही बहुत ही इंपॉर्टेंट है और मैक्सिमम टाइम यही पूछा जाता है एग्जाम में भी। हालांकि हेडिंग्स में ये सभी पूछे जाते हैं, बट ज्यादा ज्यादा से ज्यादा इसको हमको दिमाग में रख लेना है, काफी इंपॉर्टेंट है। बोर्ड और कंपटीशन में बन चुका है सवाल कई बार।
अब कहता है कि what is the PEPTIZATION. अब PEPTIZATION भी क्या होता है फ्रेंड्स, colloidal solution बनाने का एक तरीका होता है, एक मेथड होता है। और इसमें करते क्या है, पहले मेरी बात समझ लीजिएगा थोड़ा। इसमें करते क्या है कि पहले एक फ्रेशली प्रेसिपिटेटेड कोई सब्सटेंस लेते हैं। प्रेसिपिटेट क्या होता है आप जानते होंगे, नहीं तो एक बार फिर से क्लियर कर देता हूं। अगर हम रिएक्शन कराते हैं और रिएक्शन में कुछ ऐसे इनसॉल्युबल सॉलिड प्रोडक्ट का फॉर्मेशन होता है फ्रेंड, जो वाटर में नहीं घुलते हैं, सो वाटर में क्या होता है वो सेटल डाउन हो जाते हैं, उसको क्या कहते हैं, प्रेसिपिटेट। सो अगर कोई रिएक्शन कराते हैं तो कोई फ्रेशली प्रेसिपिटेट मिला है मान लीजिए आपको, अब आपको दूसरा काम क्या करना, उस प्रेसिपिटेट में कोई इलेक्ट्रोलाइट मिला देना है। इलेक्ट्रोलाइट एक ऐसा सब्सटेंस होता है जिनको जब पानी में घोलते हैं तो अपने आयंस में टूट जाते हैं। अब जो इलेक्ट्रोलाइट को आयन होंगे उसमें केटायन चाहे anion, depending upon the charge of the precipitate, precipitate के नेचर पे चाहे इलेक्ट्रोलाइट का केटायन चाहे एनायन, यानी पॉजिटिव आयन चाहे निगेटिव आयन, उस प्रेसिपिटेट के सरफेस पे क्या होता है, जमा होना शुरू हो जाता है और एक लेयर बना लेता है। और वो लेयर बनते ही उस प्रेसिपिटेट की साइज किसके बराबर हो जाती है, colloidal solution के बराबर हो जाती है। This is called PEPTIZATION. ध्यान दीजिएगा friends, conversion by dispersion of conversion of a freshly precipitated material into the colloidal solution by the action of an electrolyte into the solution is called PEPTIZATION. यानी कि किसी फ्रेशली प्रेसिपिटेटेड मटेरियल पे किसी इलेक्ट्रोलाइट के एक्शन से colloidal solution बन जाना क्या कहलाता है, PEPTIZATION. और जो इलेक्ट्रोलाइट आप यूज करते हैं that is called peptizing agent. For example friends, एक चीज लेके आता हूं आपके सामने। अगर हम FeOH का होल थ्राई यानी फेरिक हाइड्रोक्साइड ये प्रेसिपिटेट होता है, इसके सॉल्यूशन में आप क्या मिलाते हैं, आप इलेक्ट्रोलाइट FeCl3 मिला देते हैं, यानी कि फेरिक क्लोराइड मिलाते हैं। तो फेरिक क्लोराइड पानी में जैसे ही जाता है तो Fe3+ और 3Cl- में टूट जाता है। अब ये Fe3+ क्या करता है, इस प्रेसिपिटेट के सरफेस पे डिपॉजिट होना शुरू हो जाता है और क्या बना लेता है, FeOH का होल थ्राइस Fe3+ बना लेता है। सो ये टोटल सिस्टम क्या होता है, पॉजिटिवली चार्ज कोलाइड सॉल्यूशन बना लेता है। इसको फिगर के थ्रू कैसे दिखा सकते हैं फ्रेंड्स, इसमें आपने क्या लिया था, ये यहाँ तक पोर्शन FeOH का होल थ्राइस है, यानी कि फ्रेशली प्रेसिपिटेट फेरिक हाइड्रोक्साइड है, और यहाँ से Fe3+ क्या होता है, इसके सरफेस के ऊपर डिपॉजिट हो गए हैं। तो ये लेयर अटैच होने के बाद टोटल साइज क्या होती है, कोलाइडल साइज की हो जाती है। बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको सुन लीजिएगा बार बार और समझ लीजिएगा फ्रेंड। ऐसे कई सारे आप, आ, रिएक्शन करा के बना सकते हैं अपना एक colloidal solution. PEPTIZATION खत्म हुआ फ्रेंड। अब आता है फ्रेंड्स कि जब कोई सॉल्यूशन बन गया colloidal solution, तो उसमें बहुत सारी इंप्योरिटीज भी होती हैं, और इंप्योरिटी में ज्यादातर क्या होते हैं, इलेक्ट्रोलाइटिक आयन होते हैं। एक चीज आप याद रखिएगा फ्रेंड्स, colloidal solution के स्टेबिलिटी के लिए चार्ज जरूरी होता है, बट वो एक रिक्विसाइट अमाउंट में, यानी कि जितना जरूरी है उतना ही चार्ज होना चाहिए। उससे ज्यादा चार्ज अगर आप सिस्टम में रख रहे हैं तो सिस्टम को कोगुलेट कराना नहीं, जमाना शुरू कर देगा, बॉटम में जम जाएगा सिस्टम और colloidal solution हमेशा खराब हो जाएगा। सो उसको, उस एक्स्ट्रा एक्सेस इलेक्ट्रोलाइटिक आयन को हम डिफरेंट मेथड से क्या कर लेते हैं, अलग करते हैं। That is called purification of colloidal solution. The process of reducing, not removing, reducing the electrolytic impurity to a requisite minimum, means एक सफिशिएंट अमाउंट में रहना चाहिए, जितना जरूरी है उतना रहना चाहिए, is known as purification of colloidal solution. C S लिखा है मैंने, colloidal solution. अब प्यूरिफिकेशन कराने के लिए करते क्या फ्रेंड्स, आप dialysis करा सकते हैं, electrodialys करा सकते हैं, अल्ट्रा फिल्ट्रेशन, ये तीन मेथड लेके आया हूं और ये क्वेश्चन पूछे जाते हैं। dialysis क्या होता है, इसमें करते क्या है, चूंकि यहाँ पे colloidal solution के पार्टिकल की साइज क्या होती है, थोड़ी सी बड़ी होती है आयन से, तो हम करते क्या है, एक ऐसी मेम्ब्रेन लेते हैं जो मेम्ब्रेन क्या कर लेती है, आयन और ट्रू सॉल्यूशन के पार्टिकल को पास होने देती है, बट colloidal solution के पार्टिकल को पास नहीं होने देते। लाइक क्या होता है, पार्चमेंट पेपर का यूज कर लेते हैं। अब इस पार्चमेंट पेपर या फिर बहुत फाइन मेम्ब्रेन में क्या कर लेते हैं, colloidal solution में भर लेते हैं। अब इसमें क्या है, आपका आयन भी है, colloidal solution भी है और कुछ ट्रू सॉल्यूशन के भी पार्टिकल है। अब इस सिस्टम को क्या करते हैं, रनिंग वाटर में सस्पेंड कर देते हैं, लटका देते हैं। अब फ्रेंड जैसे ही रनिंग वाटर यहाँ पे जाता है प्रेशर के साथ, तो यहाँ से इंप्यूरिटीज को क्या करता है, आयन को इस मेम्ब्रेन के थ्रू बहा के बाहर कर देता है। यानी क्रिस्टलाइट प्लस क्या होता है, सॉल्ट पार्टिकल। क्रिस्टलाइट क्या होते हैं, जो क्रिस्टल के पार्टिकल होते हैं, यानी चीनी जैसे, यानी कि ट्रू सॉल्यूशन के पार्टिकल हो गए। और आयन के, आयन क्या नहीं कि आयन और क्रिस्टलाइट के पार्टिकल बाहर निकल जाते हैं और ट्रू सॉल्यूशन के पार्टिकल क्या होता है, इसी में रह जाते हैं। इसको क्या कहते हैं, dialysis. The कोलाई, अब जो मेम्ब्रेन यूज करते हैं आप, इसको डायलाइजिंग मेम्ब्रेन कहते हैं। The colloidal solution enclosed into a vessel made up of suitable membrane like parchment paper, cellophane sheet, ये सब फाइन मेम्ब्रेन होते हैं friends, etcetera, and suspended into the fresh running water which washed out the impurities. Impurity क्या कर लेता है, बाहर कर लेता है। अब दूसरा आता है electrodialys. ये जो electrodialys है, dialysis जैसे ही है, ये dialysis की प्रोसेस थोड़ी स्लो होती है, तो इसको स्पीड अप करने के लिए हम क्या कर लेते हैं, इस सिस्टम में दो मेटल प्लेट का यूज करके इलेक्ट्रिक फील्ड अप्लाई कर लेते हैं। और जैसे दो मेटल प्लेट का यूज करते हैं फ्रेंड्स, एक तरफ पॉजिटिव चार्ज, एक तरफ नेगेटिव चार्ज, सो इसमें जो आयन रहते हैं वो अपने अपोजिट चार्ज की तरफ क्या कर लेते हैं, फास्टली काफी तेजी से मूव कर जाते हैं। तो यहाँ पे dialysis की प्रोसेस क्या होती है, काफी फास्ट हो जाती है। बाकी वही रनिंग वाटर रहता है और यहाँ से वो इम्प्यूरिटी के साथ बाहर निकल जाता है। Dialysis process is quite slow It made faster by applying electric field, so it named as electrolysis, electrodialysis. क्या कहते हैं? Electrodialysis. The colloidal solution is placed between two electrode. यहाँ पे colloidal solution को दो इलेक्ट्रोड के बीच में हमने रख दिया है। अब इसमें थर्ड मेथड आता है फ्रेंड्स, जो है प्यूरिफिकेशन, वो होता है अल्ट्रा फिल्ट्रेशन। अब जो अल्ट्रा फिल्ट्रेशन ये भी क्या होता है, लगभग फिल्टर करने के बराबर ही होता है, बट यहाँ पर जो फिल्टर पेपर यूज करते हैं वो नॉर्मल फिल्टर पेपर नहीं होता है। नॉर्मल फिल्टर पेपर के थ्रू क्या करते हैं, कोलाइडल के पार्टिकल पास कर जाते हैं। इसलिए क्या कर लेते हैं, उसको हम उस फिल्टर पेपर को जनरली किसी ऑर्गेनिक मटेरियल में डिप कर देते हैं और वो ऑर्गेनिक मटेरियल उसके ऊपर जैसे डिपॉजिट हो जाता है लाइक फॉर्मेल्डिहाइड, तो उसके पोर्स और छोटे हो जाते हैं और पोर्स जैसे छोटे हो जाते हैं तो वो कोलाइडल पार्टिकल को पास होने नहीं देता है। इस फिल्टर कर दिए, that is called ultra filtration. So it is the process of separating colloidal particle by making use of specially prepared filter formed by soaking filter paper into the formaldehyde solution. किसमें? फॉर्मेल्डिहाइड में फिल्टर पेपर को आप डिप कर देते हैं। It is permeable to all substance except the colloidal particle. यानी कि जैसे हम फिल्टर पेपर को फॉर्मेल्डिहाइड में डिप करते हैं, उसके बाद ड्राई कर लेते हैं, सुखा लेते हैं, उसके बाद जब फिल्टर करते हैं तो ये colloidal solution पार्टिकल छोड़ के बाकी सबको फिल्टर कर देता है, बाहर कर देता है। अब आता है फ्रेंड्स, जो colloidal solution के पार्टिकल की साइज बनती है और जो मेथड बनता है, यानी कि नेचर कैसा है, एक सिंगल पार्टिकल कोलाइडल पार्टिकल का है कि कई सारे छोटे छोटे पार्टिकल मिलकर कोलाइडल पार्टिकल बना लिए हैं, इस आधार पे colloidal solution को फर्दर डिवाइड किया गया है किसमें, multimolecular colloid, macromolecular colloid और एसोसिएट कोलाइड। ये बहुत इंपॉर्टेंट है फ्रेंड्स, board और कंपटीशन दोनों के लिए। और यहाँ तक कि सारे के सारे पॉइंट जितना मैंने इस नोट्स में मेंशन किया है लगभग इंपॉर्टेंट है आपके लिए, ज्यादातर टाइम एग्जाम में पूछे गए सवाल हैं सब। So colloidal on the basis of the nature and size of the particle. इसमें सबसे पहला था फ्रेंड्स multimolecular colloid. नाम बता रहे हैं मल्टी मॉलिक्यूलर मीन्स क्या होता है, बहुत सारे मॉलिक्यूल मिलके कोलाइडल पार्टिकल का फॉर्मेशन करते हैं। यानी कि multimolecular colloid ऐसे कोलाइड होते हैं फ्रेंड जिसमें स्मॉलर साइज के मॉलिक्यूल मिलके एग्रीगेट होके क्या कर लेते हैं, एक कोलाइडल साइज का पार्टिकल बना लेते हैं। Smaller particle are smaller particle are the smaller molecules of the size less than 1 nanometer. क्या करते हैं, aggregate to form colloidal solution, that is called multimolecular colloid. यानी कि स्मॉलर साइज के पार्टिकल्स हैं मॉलिक्यूल जिनकी साइज लगभग लेस देन 1 नैनोमीटर होती है, वो एग्रीगेट होके यानी आपस में इकट्ठा होके क्या बना लेते हैं, colloidal solution बना लेते हैं। फॉर एग्जाम्पल सल्फर सॉल, जिसमें क्या होता है, it is the aggregate of S eight molecule. Sulphur molecule बहुत सारे इकट्ठा होते हैं तो सल्फर सॉल बन जाता है।
और गोल्ड सॉल, इसमें क्या करते हैं, गोल्ड के मॉलिक्यूल, गोल्ड के एटम आपस में इकट्ठा हुए क्लस्टर यानी गुच्छा बना देते हैं गोल्ड के एटम्स का, और उसकी साइज कितनी बराबर होती है, कोलाइडल पार्टिकल के बराबर हो जाती है। एग्रीगेट मॉलिक्यूल और atom are held by van der Waals force of attraction. इसमें फ्रेंड्स multimolecular colloid में जो मॉलिक्यूल चाहे एटम एक दूसरे से जो जुड़ते हैं वो बहुत weak force of attraction just attach रहते हैं, like van der Waals force of attraction. आगे आता है आप macromolecular colloid. फ्रेंड्स जो macromolecular colloid होता है ये क्या होता है, मैक्रो मीन्स क्या होता है, बड़ा। यहाँ पे single molecule form the size of the colloidal particle. यहाँ पे एक ही मॉलिक्यूल की साइज इतनी हो जाती है, कोलाइडल पार्टिकल की साइज पकड़ लेता है। जैसे these are the colloidal particle which are themselves large in colloidal size. यहाँ पे मिलने या टूटने की जरूरत ही नहीं होती है। लाइक क्या हो जाता है, स्टार्च के मॉलिक्यूल, प्रोटीन के molecule, cellulose, polythene, nylon, plastic etcetera बेटा ऐसे होते हैं फ्रेंड्स ये जो एक सिंगल मॉलिक्यूल की साइज का होता है, colloidal solution की साइज का हो जाता है, कोलाइडल पार्टिकल की साइज अटेंड कर लेता है। इसको क्या कहते हैं, macromolecular colloids. अब जो आगे एक प्रॉपर्टी पढ़ाऊंगा आप लोगों को, यहाँ पे डिस्कस करूंगा, वो होगा Tyndall effect. Tyndall effect macromolecule colloid ही शो करते हैं काफी इजीली, इतना याद रखिएगा। अब इसके बारे में फर्दर डिटेल में जब मैं टॉपिक पढ़ाऊंगा तब लेके आऊंगा। अब थर्ड होता है फ्रेंड्स associated colloid. यहाँ पे एसोसिएटेड का मतलब ही क्या होता है फ्रेंड्स, जुड़ना ही होता है। ये लगभग कैसा होता है, मल्टी मॉलिक्यूलर जैसा ही होता है, बट अंतर क्या होता है कि मल्टी मॉलिक्यूलर में एक तरह के एटम चाहे पार्टिकल मिलते हैं चाहे मॉलिक्यूल मिलते हैं, इसमें एक से ज्यादा तरह के पार्टिकल मिलके colloidal solution की साइज को अटेंड करते हैं। इस डिफरेंस को याद रखिएगा आप लोग। मीन्स क्या होता है, these are the smaller molecule which aggregate spontaneously to form particle of the colloidal size. ये भी क्या होता है, स्मॉलर मॉलिक्यूल होते हैं जो स्पॉन्टेनियसली यानी अपने आप एग्रीगेट होके क्या कर लेते हैं, कोलाइडल साइज की पार्टिकल अटेंड कर लेते हैं। इसका सबसे बेस्ट एग्जांपल होता है फ्रेंड्स एसोसिएट कोलाइड का, वो होता है micelles formation when soap and detergent dissolve in water. Friends जब सोप और डिटर्जेंट का यूज करके हम सफाई करते हैं तो सफाई के दौरान क्या होता है, स्फेरिकल पार्टिकल बनते हैं। वो कैसे बनते हैं, सोप चाहे डिटर्जेंट के मॉलिक्यूल जो क्लॉथ के ऊपर गंदगी रहती है, डर्ट रहता है, उसके साथ क्या होता है, अटैच होके एक स्फेरिकल पार्टिकल का फॉर्मेशन करते हैं। That spherical particle is called micelles. क्या नाम देते हैं, मिसेल्स। फ्रेंड्स सोप और डिटर्जेंट के मॉलिक्यूल होते हैं वो क्या होता है, टैडपोल स्ट्रक्चर के होते हैं। इस एरो पे ध्यान दीजिएगा, इस पॉइंटर पे इसमें क्या होता है, सोप और डिटर्जेंट का मॉलिक्यूल टैडपोल स्ट्रक्चर होता है, जिसमें एक बड़ा सा हेड रहता है जो क्या रहता है, पोलर रहता है, यानी कि चार्ज रहता है, और एक बड़ा सा टेल रहता है यानी हाइड्रोकार्बन का बना होता है, ये अनचार्ज रहता है, जो कि क्या होता है, हाइड्रोफोबिक होता है, वाटर में नहीं घुलता है, गंदगी में घुल जाता है, डर्ट में घुल जाता है। और जो पोलर होता है हेड उसका क्या होता है, वाटर में घुल जाता है। सो क्या होता है फ्रेंड्स, सोप और detergent molecule aggregate to form associate colloid. Soap और detergent molecule aggregate together with dirt, यानी कि सोप चाहे डिटर्जेंट के मॉलिक्यूल डर्ट यानी गंदगी के साथ इकट्ठा होके एक स्फेरिकल शेप का मॉलिक्यूल बना लेते हैं फ्रेंड, एक स्फेरिकल शेप अटेंड करते हैं, दैट इज कॉल्ड मिसेल्स। आप यहाँ पे देख सकते हैं कि ये जो राउंड बना हुआ है ये डर्ट है, गंदगी है, और यहाँ पे सोप के मॉलिक्यूल अपने टेल के थ्रू क्या होते हैं, यानी कि अटैच होके एक स्फेरिकल स्ट्रक्चर का फॉर्म करते हैं, दैट इज कॉल्ड मिसेल्स। अब मिसेल्स में जो हाइड्रोफोबिक यानी कि हाइड्रोकार्बन की टेल होती है वो सेंटर की तरफ होती है और पोलर हेड जो रहता है वो क्या होता है, बाहर की तरफ होता है। ये चीज याद रखिएगा फ्रेंड्स। अब आते हैं जो मिसेल्स होता है यहाँ पे, in micelles the long hydrocarbon chain tail directed toward the centre, अभी मैंने बताया, and polar head projected outward. Friends ऐसा नहीं है कि अगर मान लीजिए पानी में थोड़ा सा भी, अगर एक चुटकी भी अगर पाउडर डालेंगे तो ऐसा तो है नहीं कि झाग बनाना शुरू कर देगा। झाग बनाने के लिए आपको सफिशिएंट अमाउंट ऑफ पाउडर उसमें मिलाना पड़ेगा, यानी कि मिसेल बनाना है तो आपको सफिशिएंट कंसंट्रेशन ऑफ सोप चाहे डिटर्जेंट रखना पड़ेगा। That critical minimum concentration of the soap और डिटर्जेंट जिस पर क्या होता है मिसेल बनना स्टार्ट हो जाता है, उस कंसंट्रेशन को कहते हैं सीएमसी, यानी critical micellization concentration. The initial concentration at which micellization begins and start होता है is called critical micellization concentration, CMC कहते हैं। सवाल बन चुका है फ्रेंड्स आपके कॉम्पिटिटिव एग्जाम में। अब जो सीएमसी होता है ये अमाउंट को बताता है कि अगर आप उससे कम अगर आप पाउडर चाहे सोप डिजॉल्व करते हैं तो वहां पे मिसेल नहीं बनेगा, उसके ऊपर आपको बनना स्टार्ट हो जाएगा। अब जो मिसेल बनाने की जो प्रोसेस होती है फ्रेंड्स, टेम्परेचर के साथ वेरी करती है। टेम्परेचर कम रहेगा तो झाग जल्दी नहीं बनेगा, टेम्परेचर ज्यादा रहेगा तो झाग बनेगा, झाग बन रहा है तब जाने की मिसेल फॉर्मेशन हो रहा है। अब मान लीजिए फ्रेंड टेम्परेचर ज्यादा है, टेम्परेचर बढ़ाते चले जाएंगे तो कम अमाउंट ऑफ सोप चाहे डिटर्जेंट ही झाग बना लेगा, क्या मैंने बना लेगा, बिल्कुल बना लेगा। सॉरी यहाँ पे ध्यान दीजिएगा फ्रेंड्स कि अगर यहाँ पे टेम्परेचर बढ़ाते चले जा रहे हैं तो टेम्परेचर बढ़ाते बढ़ाते अगर टेम्परेचर ज्यादा है तो वहां पे कम अमाउंट ऑफ सोप और डिटर्जेंट ही क्या होता है, क्या बना लेता है, झाग बनाना यानी कि मिसेल बनाना शुरू कर देता है। यानी कि the increase of temperature lowers और डिक्रीजेज द सीएमसी, यानी क्रिटिकल जो अमाउंट है मिसलाइजेशन के लिए उसको और घटा देता है। टेम्परेचर बढ़ाते हैं तो अमाउंट और घट जाए, यानी कम अमाउंट में ही क्या बना लेगा, ये मिसेल बनाना शुरू कर लेगा। अब फ्रेंड जो ये मिसेल बनाने की जो प्रोसेस होती है वो हर एक टेम्परेचर पे नहीं होती है। अगर टेम्परेचर बहुत कम है तब झाग जल्दी नहीं बनेगा, यानी एक पर्टिकुलर टेम्परेचर के बाद ही, अगर फ्रिज का वाटर है तो झाग जल्दी नहीं बनेगा। टेम्परेचर बढ़ाते बढ़ाते एक नॉर्मल टेम्परेचर के बाद झाग बनना शुरू हो जाता है। And the minimum temperature above which micelle formation शुरू हो जाता है उस टेम्परेचर को नाम देते हैं Krafft temperature. The formation of micelle starts only above a certain temperature called Krafft temperature. Krafft temperature के नीचे मिसेल बनना नहीं शुरू होगा, क्राफ्ट टेम्परेचर के ऊपर ही मिसेल बनना शुरू होगा फ्रेंड्स यहाँ पे। और जो क्लिनजिंग एक्शन ऑफ सोप होता है वो क्या होता है, due to the micelle formation. Micelle बनेगा तो क्लिनजिंग होगी, यानी कि सफाई होगी, अदरवाइज नहीं होगी। Micelle stabilizes due to the charge on it. Friends जो प्रॉपर्टी में पढ़ेंगे कोलाइडल इन नेचर होता है, यानी कि मिसेल भी क्या होता है, colloidal solution ही है, तो colloidal solution की प्रॉपर्टी होती है, इसके ऊपर चार्ज होता है। मिसेल्स क्या होता है, इजीली फॉर्म होते हैं सॉफ्ट वाटर में। सॉफ्ट वाटर फ्रेंड्स एक ऐसा वाटर होता है जो सोप के साथ अच्छा झाग देता है, यानी कि अच्छी सफाई करता है, क्योंकि सॉफ्ट वाटर में कैल्शियम और मैग्नीशियम आयन नहीं रहते हैं। बट हार्ड वाटर एक ऐसा वाटर होता है जिसमें कैल्शियम और मैग्नीशियम आयन होते हैं और सोप इजीली इनके साथ हार्ड वाटर में झाग नहीं देता है, क्योंकि सोप को जैसे ही मिलाएंगे आप हार्ड वाटर में, मिसेल बनाने से पहले क्या होगा, कैल्शियम और मैग्नीशियम पड़ जाएंगे इसके रास्ते में। तो पहले क्या होता है, सोप कैल्शियम और मैग्नीशियम के साथ इनको, आ, इनके साथ मिलके एक इनसॉल्युबल पार्टिकल का फॉर्मेशन कर देता है, जिसको क्या कहते हैं, स्कम। यानी कि हार्ड वाटर में सोप को जैसे ही मिलाते हैं ये कैल्शियम और मैग्नीशियम आयन के साथ मिलके एक इनसॉल्युबल पार्टिकल का फॉर्मेशन कर लेता है, दैट इज कॉल्ड स्कम, जिसकी वजह से झाग नहीं बनता है। हाँ, जब स्कम बन जाएगा उसके बाद जब एक्स्ट्रा सोप मिलाएंगे तब झाग बनना शुरू हो जाएगा। हार्ड वाटर में कैल्शियम मैग्नीशियम आयन होते हैं, सॉफ्ट वाटर में नहीं होते हैं फ्रेंड। अब क्या होता है friend, soap is effective only in the soft water, but जो डिटर्जेंट होता है वो सॉफ्ट और हार्ड वाटर दोनों में अच्छी सफाई करता है। तो फ्रेंड्स आज मैं इस लेक्चर को यहीं पे खत्म करता हूं। अब इसमें जो नेक्स्ट लेक्चर आएगा मेरा वो है, वो भी काफी इंपॉर्टेंट है, कोलाइडल सही है, उसमें हम इसकी प्रॉपर्टीज के बारे में पढ़ेंगे जो कि बेहद इंपॉर्टेंट है आपके NEET के लिए, आपकी IIT के लिए और आपकी बोर्ड के लिए। तब तक के लिए नमस्कार फ्रेंड्स, मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब करिए, शेयर करिए, लाइक करिए। Thank you.